एक्ट्रेस karishma kapoor ने Sanjay कपूर के साथ शादी की थी। करिश्मा की Sanjay कपूर के साथ शादी ज़्यादा लंबी नहीं चल पाई। इस शादी से दो बच्चे हुए और उसके बाद karishma kapoor अलग हो गई Sanjay कपूर से। karishma kapoor और Sanjay कपूर की शादी नहीं चलेगी, ये बात करिश्मा के पिता को पता थी। Randhir Kapoor ने करिश्मा को इस शादी के लिए मना भी किया था, लेकिन करिश्मा Sanjay कपूर से इतनी ज़्यादा फैसिनेट हो गई कि पिता की इस बात को इग्नोर करते हुए उन्होंने Sanjay कपूर से शादी की। करिश्मा के तलाक के सालों बाद Randhir Kapoor ने मीडिया में एक इंटरव्यू दिया था और उसमें उन्होंने करिश्मा के पति को थर्ड क्लास आदमी कहा था और अय्याश कहा था। आपको बता दें कि जब करिश्मा Sanjay कपूर से अलग हुई थी और उन्होंने तलाक की अर्जी दी थी, तब ये भी बताया था कोर्ट में कि हनीमून के दौरान Sanjay कपूर ने करिश्मा पर दबाव बनाया था Sanjay कपूर के दोस्त के साथ सोने के लिए। अब इन्हीं बातों पर रिएक्ट करते हुए Randhir Kapoor ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि मैं इस शादी के पक्ष में कभी था ही नहीं। Sanjay कपूर कैसा आदमी है ये पूरी दिल्ली जानती थी। हम कपूर्स हैं, हमें पैसे के लिए किसी के पीछे भागने की ना ज़रूरत है और ना ही हमारे अंदर टैलेंट की कमी है, और इस टैलेंट से हम जीवन भर कमाकर खा सकते हैं। Sanjay कपूर एक थर्ड क्लास आदमी है, वो एक नंबर का अय्याश है। मैं कभी नहीं चाहता था कि करिश्मा उससे शादी करे। उसने अपनी पत्नी की कभी परवाह नहीं की, वो अपनी पत्नी को धोखा दे रहा था। वो दिल्ली में दूसरी महिलाओं के साथ रिलेशनशिप में था और उनसे चक्कर चला रहा था। पूरी दिल्ली जानती है वो कैसा आदमी है। बहुत ही अनफिल्टर्ड बात ये Randhir Kapoor ने अपने एक्स दामाद के बारे में कही थी। हालांकि बाद में करिश्मा को भी पता चल गया कि Sanjay कपूर कैसे आदमी हैं, इसीलिए करिश्मा ने Sanjay कपूर से तलाक ले लिया। आज करिश्मा एक सिंगल मदर के तौर पर हैं, उनके एक बेटा है और एक बेटी है। करिश्मा का और Sanjay कपूर का जब डिवोर्स हुआ था तब इस डिवोर्स को सबसे महंगा तलाक कहा गया था, क्योंकि अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स करिश्मा को एलिमनी में ना सिर्फ मोटा पैसा मिला बल्कि प्रॉपर्टीज भी मिली।